Hi guys, welcome back to another video. आज की वीडियो में हम कक्षा 11वीं statistics का आखिरी, जी हाँ, लास्ट चैप्टर index number खत्म करने जा रहे हैं। अगर आपको इस चैप्टर के नोट्स चाहिए तो टेंशन न को, हर बार की तरह डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक है। बट उससे पहले अपनी कुर्सी की पेटी को टाइट कर लो, क्योंकि index number का चैप्टर बाकी सभी चैप्टर से बिल्कुल अलग है। इसके वन शॉट नोट्स बनाने में और अब ये वीडियो बनाने में पसीने छूट रहे हैं। तो चलो बालकों, index number के बारे में बात करते हैं। अब एक चीज समझना, जहाँ पे भी आपने index number पढ़ा है, एट द एंड एक प्रॉब्लम आपके साथ आई है। सब कुछ करने के बाद भी हम इस शब्द का एग्जैक्ट मतलब अब तक अपनी भाषा में नहीं समझे। तो मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ, एक लाइन के अंदर पूरा index number का कॉन्सेप्ट आप समझ जाओगे, सिर्फ एक लाइन के अंदर। ध्यान से सुनना मेरी बात को। What is index number? क्या है index number अपनी भाषा में? तो भैया index number का मतलब है कि आपको शर्मा जी के बच्चे से कंपेयर किया जा रहा है। क्या है? आपको शर्मा जी के बच्चे से कंपेयर किया जा रहा है। आप कौन हो? हम हैं साहब करंट ईयर, हम हैं करंट ईयर, आज के बच्चे। और शर्मा जी के बच्चा कौन है? शर्मा जी का बच्चा जो है वो होता है बेस ईयर। शर्मा जी का बच्चा एक ऐसा बच्चा है जिसमें कोई बुराई नहीं है, बिल्कुल भगवान आत्मा उतर के आई है। तो बेस ईयर का मतलब एक ऐसा साल जिसके अंदर किसी भी प्रकार का प्राइस फ्लक्चुएशन नहीं है। भारत में बेस ईयर सन 2011 2012 को लिया जाता है, ठीक है। तो what is index number? Index number is a comparison of current year prices with base year price. बस यही है। बेस ईयर के हिसाब से करंट ईयर के प्राइसेस में क्या बदलाव आया है, प्राइस हो सकता है, क्वांटिटी हो सकती है, कोई और चीज हो सकती है, उसको हम बोलते हैं index number. Index number की शुरुआत होती है 100 से। 100 मतलब नो चेंज, जैसे जीरो होता है ना हमारा, जीरो मतलब कुछ नहीं, वैसे index number में जीरो नहीं होता, index number में 100 होता है, ठीक है। तो अगर मैंने बोला कि भाई बेस ईयर के मुकाबले 120 index number आया है, इसका मतलब है 100 तो हो गया जीरो प्लस 20, इतने का बदलाव आ रहा है। कितने का? 20% का इंक्रीमेंट आया है, 20% में महँगाई बढ़ गई है। समझ में आ गया? क्लियर हो गया ना index number? What is index number? Comparison of current year price और quantity with some base year. और बेस ईयर क्या है? भगवान आत्मा है, जिसमें कोई भी गड़बड़ नहीं हुई है। अब एक स्टैंडर्ड डेफिनेशन देखते हैं। It is a measure design to show, ये एक ऐसा तरीका है जो बनाया गया है ताकि हम बता सके, क्या बता सके? चेंजेस इन वेरिएबल और ग्रुप ऑफ रिलेटेड वेरिएबल। हम में आए हुए बदलाव, वेरिएबल्स क्या हो गए? प्राइसेस हो गए, क्वांटिटी हो गई, या कोई और चीज हो गई, दाल चावल चीनी इनके दाम वाम हो गए। विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, ठीक है, पुराने साल के हिसाब से इस साल में क्या-क्या बदलाव आ गए। With respect to geographic location, जैसे मान लो आगरा के मुकाबले दिल्ली जो है ना थोड़ा महँगा है। अगर आगरा में हम रहते हैं तो पंद्रह हजार रुपए पर पर्सन पर मंथ का खर्चा है, वही खर्चा अगर हम कर रहे हैं तो दिल्ली में बीस हजार का हो जाता है। तो हमने क्या बताया कि भैया वहाँ पर रहना थोड़ा मुश्किल है, तो अगर हम आगरा का कंपैरिजन करेंगे ना दिल्ली से, तो हमारा दिल्ली का अप्रोक्सीमेटली इतना आएगा index number 125। इसका मतलब है 100 प्लस 25 यानी 25% ज्यादा महँगा है दिल्ली। ठीक है, अब आप बोलोगे सर ये बताओ अगर आप 100 को जीरो ले रहे हो तो फिर जीरो रहने देते, डायरेक्ट 100 प्लस 25 क्यों कर रहे हो, जीरो प्लस 25 करते। तो देखो इस, इसलिए करते हैं इसको, मान लो आपका index number आ रहा है 80, तो इसका मतलब होता है 100 माइनस 20 यानी 20% प्राइस कम हो गए। ठीक है, index number को हम नेगेटिव में नहीं दिखा सकते, इसलिए हमने बेस क्या लिया है, 100 लिया है कि भाई 100 से नीचे मतलब डिक्रीज हो रहा है प्राइस, 100 से ऊपर मतलब महँगाई और 100 मतलब zero. Under index number prices of one year, हमारा year is compared with the prices और क्वांटिटी ऑफ बेस ईयर। समझ में आ गया क्या मदद करता है? It help us to find out percentage change in the values of different variable. अलग-अलग वेरिएबल में आए हुए परसेंटेज चेंज को पता करने में मदद करता है over time with reference to base year, जो कि कंपैरिजन का ईयर होता है। समझ में आ गया, क्लियर है? वापस से बोल रहा हूं, भारत के अंदर सन 2011-12 को बेस ईयर लिया जाता है क्योंकि ऐसा माना जाता है कि इस साल में कोई भी प्राइसेस का अनइवन फ्लक्चुएशन नहीं आया, यानी किसी वजह से प्राइस बहुत ज्यादा ऊपर नीचे नहीं हुआ है। अब देखो यहां पर एक टॉपिक आता है problems in construction of index number. ये टॉपिक ज्यादा काम का नहीं है, पर क्योंकि सीबीएसई में अलग से हाईलाइट किया हुआ है तो इसलिए मैं इसको समझा रहा हूं, क्योंकि मोस्ट प्रोबेबली चांसेस है 3 नंबर 4 नंबर में आपके बोल दे। देखो अब मतलब क्या है, हम जब index number कैलकुलेट कर रहे हैं तो ये कैलकुलेट करना बहुत टेढ़ी खीर है। क्यों है टेढ़ी खीर? सबसे पहला वजह, आपको ये पता होना चाहिए कि आप index number क्यों कैलकुलेट कर रहे हैं, what is the basic purpose of calculating index number. जैसे अभी मैंने बोला आगरा के मुकाबले दिल्ली महँगा है, तो कैसे महँगा है भाई, कैसे महँगा है? होलसेल पे महँगा है, रिटेल पे महँगा है, ओपन मार्केट में महँगा है, खाना महँगा है, पीना महँगा है, रहना महँगा है, क्या महँगा है? तो आपके पास एक पर्पस होना चाहिए। जैसे अगर आपको कंज्यूमर के पर्सपेक्टिव से देखना है तो आपको जो बनाना पड़ेगा वो है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। अगर आपको होलसेलर के नजरिए से देखना है तो आपको होलसेल प्राइस इंडेक्स बनाना पड़ेगा। तो कंस्ट्रक्शन करने से पहले हमें पता होना चाहिए कि हम किस व्यक्ति विशेष किस सुविधा के लिए index number बना रहे हैं, मतलब what is our basic purpose of calculating this index number. ठीक है, सेकंड है, ये बहुत जरूरी है कि हमें बेस ईयर का सिलेक्शन पता हो। अब तो आपको पता ही चल गया कि भारत में जनरली ज्यादातर 2011-12 को बेस ईयर लिया जाता है। बेस ईयर सिलेक्शन बहुत मुश्किल है क्योंकि ऐसा ईयर पता करना जिसमें मैं जिस चीज का कैलकुलेशन कर रहा हूं उसके प्राइस में कोई अनइवन फ्लक्चुएशन नहीं आया हो, तो वो चीज कैलकुलेट करना, वो चीज ढूंढना बहुत मुश्किल हो जाता है। ठीक है, ढूंढ ढांड के हमारे भारत के अर्थशास्त्रियों ने इस साल को 2011-12 को बेस ईयर निकाला है। ठीक है, यानी सबसे सही बच्चा कौन सा है, शर्मा जी की कौन सी औलाद ठीक है, कौन सा बच्चा बिल्कुल बेहतर है, ये पता करना। Next, selection of good and services. जैसे मैंने आपको बोला भाई आगरा के मुकाबले दिल्ली में रहना महंगा है, कैसे, क्या क्या आगरा में खरीद रहे हो भाई? रहने में तो आप कितना भी कुछ खरीद सकते हो ना, दाल लोगे, चावल लोगे, एक आदमी एक महीने में 200 तरीके के खर्चे करता है। अब 200 तरीके के खर्चों को तो हम कंपेयर नहीं कर सकते, हमें 5-6 तरीके के खर्चों को कंपेयर करना पड़ेगा। तो प्रॉब्लम यहाँ सबसे बड़ी है कि हमें बहुत सारे गुड्स में से कुछ 5-6 गुड्स निकालने पड़ेंगे जिनको हम कंपेयर करेंगे आगरा और दिल्ली के प्राइस में। नेक्स्ट, प्राइस कौन सा, होलसेल प्राइस लोगे, रिटेल प्राइस लोगे या ओपन मार्केट प्राइस लोगे, कौन से प्राइस की बात कर रहे हो? ऐसा हो सकता है आगरा में चावल भाई 40 रुपए है, मान लेते हैं एग्जांपल के रूप में, दिल्ली में 35 रुपए, बाद में पता लगा रही ये तो रिटेल का है, वो होलसेल का है, तो गड़बड़ हो गई, तो कहां का लोगे? और लास्ट, कौन सा फॉर्मूला हम इस्तेमाल करेंगे, ये ही आपके काम का है। ये सारी तो कहानियां हैं जो आपके ज्यादा काम के नहीं है, अगर क्वेश्चन आता है तो आपको लिखना है। बाकी जो मेन पर्पस है ना हमारा, वो है फॉर्मूला, कि कौन सा फॉर्मूला हम इस्तेमाल करेंगे। जब बात आती है कौन सा फॉर्मूला, तो यहां पर बहुत सारे फॉर्मूले हैं index number की कैलकुलेशन के लिए। तो index number जो आप यहां इस चैप्टर में पढ़ रहे हो वो दो प्रकार के हैं, एक है सिंपल index number, एक है weighted index number. Simple index number का मतलब एक ऐसा index number जिसमें सबका इक्वल वेटेज है, यानी कि चार चीजों के दाम दे रखे, आप क्वांटिटी को छोड़ दो, मतलब एक दाल के 100 रुपए है, अब इससे फर्क नहीं पड़ता कि दाल हम 5 किलो दे रहे हैं, चावल 1 ही किलो दे रहे हैं, यानी क्वांटिटी को नहीं मेजर कर रहे, ठीक है। दूसरा होता है वेटेड index number, जहां पर हम क्वांटिटी को मेजर करते हैं कि भैया देखो दाल 5 किलो लगती है, चावल 1 किलो लगती है, तो चावल का वेट है 1 केजी, तो हम 1 केजी का प्राइस निकालेंगे, दाल का 5 किलो का प्राइस निकालेंगे और गेहूं का 3 किलो का प्राइस निकालेंगे। तो ये हो गया वेट जहां पर अटैच हो। अगर आपकी न्यूमेरिकल की भाषा में बोले तो जहां पर डब्ल्यू या क्वांटिटी आपको अगर क्वेश्चन में दिख जाती है तो वो वेटेड index number होता है, जहां पर सिर्फ और सिर्फ प्राइस दिख रहा है तो वो प्राइस index number होता है, ठीक है। अब कैसे कंस्ट्रक्ट करते हैं, ध्यान से देखना। एक होता है आपका सिंपल index number, ठीक है, और एक है अगर आप वेटेड index number कैलकुलेट कर रहे हो तो कैसे कैलकुलेट करोगे, ठीक है। देखो सबसे पहले अगर सिंपली आपको index number कैलकुलेट करना है इक्वल वेटेज पे, तो आपका दो मेथड होते हैं। पहला सिंपल एग्रीगेटिव मेथड, ठीक है। एक दूसरा मेथड होता है वो है simple average, average of price relative method, ठीक है। इसमें डरना नहीं है। देखो ये मेथड कितना आसान है। सिंपल एवरेज मतलब एवरेज करना है, किसका एवरेज करना है? प्राइस रिलेटिव। प्राइस रिलेटिव एक चीज है जिसको हम आर बोलते हैं, इसको कैलकुलेट कैसे करते हैं बताऊँगा। तो इसमें ये मेथड कहता है कि भाई आर निकालो, उसका एवरेज निकाल दो, खत्म किस्सा, ठीक है। ये दोनों बहुत आसान है। अगर वेटेड index नंबर है तो इसके अंदर पहला आता है आपका, ये आपके बहुत काम का है क्योंकि यही वो मेथड है जिसमें जो अलग-अलग आदमी है ना, जिनके तुमने नाम सुने, फिशर हो गया, पास्चेस हो गया और तुम्हारा लेस्पेर हो गया, तो उन सब का काम जो है ना यही है। और नेक्स्ट है आपका, ठीक है, दोनों देखो सेम ही लग रहे हैं आपको। ये भी ये कह रहा है कि प्राइस रिलेटेड का सिंपल एवरेज कर दो, ये कह रहा है प्राइस रिलेटेड का वेटेड एवरेज कर दो। दोनों में फर्क क्या है? इसमें हम क्वांटिटी को नहीं मेजर करते हैं, सिर्फ प्राइस प्राइस देखते हैं। इसमें प्राइस के साथ क्वांटिटी भी आ जाती है, यानी कि वेट भी आ जाता है, ठीक है। अब एक एक करके हम चारों को सॉल्व करते हैं और देखते हैं कौन सा मेथड कहाँ पर काम करता है। सबसे पहले बात करते हैं सिंपल एग्रीगेटिव मेथड। सबसे आसान मेथड, सबसे इजी मेथड है। पहले डेफिनेशन पढ़ो। अंडर दिस मेथड, इस मेथड के अंदर हम क्या करते हैं, aggregate of the prices of the commodity in the current year, current year के प्राइस के एग्रीगेट को लेते हैं, R divided by aggregate of the prices of base year into 100। सादा भाषा में index नंबर अगर आपको निकालना है तो summation P1 upon summation of P0 into 100, ये आपका फॉर्मूला है, खत्म। यहां पर दो तीन चीजें दिख रही होंगी आपको। पहला ये, इसका मतलब होता है price index, price index of current year on the basis of base year. Base year के हिसाब से करंट ईयर के प्राइस इंडेक्स को कैलकुलेट करना। जीरो वर्ड जो है ना ये बेस ईयर के लिए कैलकुलेट होगा, याद रखना index नंबर में हमेशा, और वन जो है ये करंट ईयर के लिए कैलकुलेट होगा, ठीक है। तो अगर मैंने बोला P1 यानी prices of current year, P0 prices of base year, समझ में आ गया? P01 price index of current year on the basis of base year, ठीक है। तो यहां पे मैं लिख देता हूं P1 prices of current year, ठीक है, P0 prices of base year. समझ में आ गया, क्लियर हो गया, आसान है, बहुत इजी है। ये समीशन वर्ड आपके लिए पुराना है। समीशन इसका मतलब क्या होता है? ऐड करना। क्या होता है? ऐड करना, जोड़ दो। तो P1 जितने भी है उन सबको जोड़ दो, P0 जितने भी है उनको जोड़ दो, इंटू हंड्रेड कर दो, आपका index number का कैलकुलेशन आ जाएगा। समझ में आ गया? क्वेश्चन देखेंगे बेहतरीन सा। चलो एक बढ़िया सा क्वेश्चन देखते हैं, उसके बाद आप समझ जाएँगे। कहां गया भैया? ये लो, ये रहा आपके सामने question. Price of 2011 and price of 2022। Obvious सी बात है, जो पुराना वाला होगा वही बेस ईयर होगा, ठीक है। ये हमारा करंट ईयर कहलाएगा। समझदार मानुष ये ना बोले सर करंट ईयर 2023 2024 ले, ठीक है। अब करंट ईयर मतलब जिस ईयर का हम कैलकुलेशन कर रहे हैं, करंट ईयर का मतलब ये नहीं होता इस साल, मतलब जिस ईयर का हम कैलकुलेट कर रहे हैं, ठीक है। तो हमारा फॉर्मूला क्या कहता है? P zero one summation of P one upon summation of P zero into hundred. ये आपका बेसिक फॉर्मूला है। देखिए ये लो, ये आ गया प्राइस इन 2011, तो ये हो गया P0, ये आ गया P1। देखो यहां पर क्वांटिटी है, कमोडिटी है, 1 2 3 4 5, पांच कमोडिटी है, इनके प्राइस दे रखे हैं कि भाई पहली कमोडिटी 2011 में 15 रुपए की थी, वही कमोडिटी 2022 में 30 रुपए की हो। दूसरी कमोडिटी 2010 में 2011 में 28 की थी, ये 34 रुपए की हो गई। तो हम क्या कर रहे हैं, कैलकुलेट कर रहे हैं on the basis of base year to current year, ठीक है जी। देखो ऐड करें, 60 70, 70 और 30 100, 105, 105 और 15 120, 148 ये हो गया। अगर इसको देखें 60 और 90 150, 150 और 50, 150 और 50 कितना हो गया, 200, 210 आ रहा है क्या। अब ये क्या है, summation of P zero P one, formula apply करें, two one zero upon one four eight into hundred, तो ये कितना हो गया, इक्कीस हजार डिवाइडेड बाय वन फोर्टी एट, ठीक है। तो ये हो गया देखो one four one point eight nine, ठीक है जी, one forty one point eight nine. जिनको नहीं आ रहा ऐसे कर लेना बेटा, हो जाएगा इक्कीस हजार वन फोर्टी वन, तो ये कितनी बार में जाएगा, ओ one forty eight, one forty eight एक बारी में जाएगा, कितना हो गया बावन और ये हो गया बासठ, ये एक जीरो उतार दिया अपन ने। फिर कितनी बार में गया, चार बारी में, आठ चौक बत्तीस, तीन सोलह और तीन सत्रह अट्ठारह उन्नीस हासिल का एक, चार और एक फाइव नाइनटी टू, ठीक है। इस तरीके से आप कर लेंगे, आपका आंसर आएगा। index number में एक चीज याद रखना, सौ से नीचे तो बहुत रेयर है, यहीं पता लग जाएगा। देखो ये अगर आपको कम दिख रहा है और ये आपको ज्यादा दिख रहा है, मतलब बेस ईयर के प्राइस कम है, करंट ईयर के प्राइस ज्यादा है, तो ये 100 से तो ऊपर आएगा ही आएगा। 100% तो नहीं बोलूँगा मैं, वो ज्यादा हो जाएगा, 99.9% केस में 100 से ऊपर आता है। अब देखो ये 141.89 है, इसका मतलब क्या है, 100 प्लस 41.89%, यानी करीब 50% के आसपास दाम जो है ना बढ़ गए हैं, 41.89% दाम बढ़ गए। देखो यही बता रहे, ये दुगने हो गए दाम, ये थोड़े से बढ़े, ये भी बढ़ गए, ये भी बढ़ गए, तो बढ़ रहे हैं दाम। तो ऑब्वियसली बात है, हमें क्या दिख रहा है, 141.89 मतलब महँगाई ज्यादा हो गई है। समझ में आ गया? पहला मेथड कितना इजी था, P one upon P zero into hundred. ठीक है जी, चलो नेक्स्ट मेथड है simple average of price relative. Price relative का एवरेज कर दो, क्या कर दो, प्राइस रिलेटिव का एवरेज। अब भाई बात उठती है सर ये प्राइस रिलेटिव है क्या? प्राइस रिलेटिव को हम आर से डिनोट करते हैं। पहले समझो क्या है, percentage ratio between prices of a commodity in current year and that of a base year. Current year और बेस ईयर के बीच के प्राइस के परसेंटेज रेशियो को हम क्या बोलते हैं, प्राइस रिलेटिव। सादा भाषा में बोले तो P one upon P zero into hundred, ये होता है प्राइस रिलेटिव। देखो दोनों में फर्क क्या है, इसके अंदर इन सबको ऐड कर रहे थे और फिर लिख रहे थे। इसने बोला ये आर पहले करो, P one upon P zero into hundred हर लेवल पे करना है। अगर हम फॉर्मूला बोले तो P zero one equal to summation of R upon W, ये आपकी किताब में जो लिखा हुआ है मैं उससे लिखूं तो ये है आपके फॉर्मूला, ठीक है, अपॉन डब्ल्यू क्या एन, ये है आपका फॉर्मूला। फर्क क्या है, इसमें पहले ऐड था फिर समीशन था, यहाँ पर आपको हर इंडिविजुअल आइटम पे पहले ये करना पड़ेगा, जो आएगा उसको ऐड करेंगे। बेहतर समझने के लिए ये हमारे पास एक क्वेश्चन है, ठीक है, P1 और P0 है, ये P1 ये P0, हम फॉर्मूला अप्लाई करते देखो, P01 is equal to summation of P1 upon P0 into hundred. इस टर्म, ये तो फॉर्मूला ना, इसको बोलते हैं R, price relative, upon N। तो फॉर्मूला क्या कह रहा था, simple average of price relative, price relative ये आर, इसका एवरेज निकालो। एवरेज कैसे निकालते हैं, सबको जोड़ो divided by number of item. तो भाई आर को जोड़ो divided by number of item. तो इसने बोला प्राइस रिलेटिव जो आ रहा है उसका एवरेज कर देना। देखो अब प्राइस रिलेटिव मैं यहां निकाल देता हूं, P1 upon P zero into hundred, ठीक है। देखो अभी के बालकों है ना, पड़ोस में भजन वजन चल रहे हैं बढ़िया से राम जी के, तो मुझे उम्मीद है कि आवाज नहीं आ रही होगी, पर अगर आ रही है तो मैं कोशिश करता हूं उसको नेग्लेक्ट करने की, थोड़ा सा वॉइस कम कर लेना, और तो क्या बोलूं, ठीक है ना। देखो P one upon P zero into hundred, P one P zero into hundred, मैं लाइन खींच देता हूं बेहतर समझोगे। ये लो ये तो छोटी हो गई लाइन, ये ले भाई, अब तुम सुन रहे हो, आ रही है नहीं आ रही आवाज, नहीं आ रही ना तुम्हें तो चैन का आइकॉन नहीं है। मैंने बस जनरली बोल दिया, बाकी तो एडिटर अपना अच्छा है, कर देगा सेट। ठीक है, देखो तो यहाँ पर है P one upon P zero into hundred, यानी two hundred upon hundred into hundred, ये मुझे हर लेवल पे करना पड़ेगा। दो सौ बटा सौ इंटू हंड्रेड, ये कितना आ गया 200। मैं एक कॉलम में बना देता हूं, इसमें भी करना है fifty upon ten into hundred, zero से जीरो गया, ये आ गया पांच सौ। Forty upon five into hundred, ये हो गया eight hundred. Eight hundred upon two hundred into hundred, कितना हो गया ये 400। ठीक है जी, नेक्स्ट है thirty upon five into hundred, कितना हो गया ये छह गया छह सौ। समझ गए दोनों में डिफरेंस? कौन फोन कर रहा है भैया? हाँ क्लियर हो गया, सबके लिए इजी हो गया। तो यहाँ दोनों में फर्क समझ गए, इसमें इसको ऐड कर रहे थे हम, हमने क्या करा, हर इंडिविजुअल लेवल पे प्राइस का रिलेटिव बना दिया कि भाई पिछले के हिसाब से अभी मैं प्राइस में क्या बदलाव आया। अगर आपको इसको और बेहतर समझना, देखो क्या है, प्राइस यहाँ दुगना हो गया, दुगना हो गया ना, 100 से 200 हो गया। इंडेक्स नंबर क्या कह रहा है, 100 से ऊपर काउंट करना है, तो दुगना मतलब प्राइस 10 से 50 हो गया, 5 गुना हो गया। तो इंडेक्स नंबर देखो इधर कितना आया, 500। तो प्राइस रिलेटिव का मतलब बस यही है कि पहले के मुकाबले अभी कितना बढ़ गया है। अब फॉर्मूला लगाते हैं अपना, ले भैया फॉर्मूला लगाए, देखो भाई फॉर्मूला क्या कह रहा है, फॉर्मूला अपना कह रहा है भैया ये मानेंगे नहीं, एक मिनट रुकना बालकों। हाँ भाई फॉर्मूला अपना कह रहा है समीशन कर दो इसका, तो ये हमारा आर है, इसका समीशन कर लेते हैं, यानी कि समीशन ऑफ आर कर लेते हैं। 200, 500, 800, 400 और 600, ये हो गया 1000, 2000, 2500। हाँ भैया कितना आ गया ये, ये आ गया आपका 2500। अब नंबर ऑफ आइटम कितने अपने, नंबर ऑफ आइटम है अपने 1 2 3 4 5, तो हम लिखेंगे 2500 डिवाइडेड बाय 5, ये काट दिया, अपना आंसर क्या आ गया 500। 500 का मतलब ऑन एन एवरेज 2011 से 2022 में जिन कमोडिटी को हमने लिया है प्राइस 5 गुना बढ़ गया है। क्या हो गया प्राइस, 5 गुना इंक्रीज हो गया है। समझ में आ गया क्या? मैं साइड हो रहा हूं, एक बार स्क्रीनशॉट ले लेना। ठीक है जी, तो प्राइस इंडेक्स कितना आ रहा है हमारा, जस्ट 5 टाइम्स। क्लियर? चलो आगे देखें, ये तो हो गया सिंपल। अब बात करते हैं वेटेड इंडेक्स नंबर। तो वेटेड में भी वही, एक तो प्राइस रिलेटिव का और एक आपका वेटेड एग्रीगेटिव। ठीक है, अभी अपन ने प्राइस रिलेटिव समझा है जस्ट अभी, तो अपन प्राइस रिलेटिव को ही कर लेते हैं वापस से। ठीक है, देखो उसके अंदर क्या था जो अपन ने पिछला करा, summation of R upon N.
ये बिल्कुल वैसा है जैसे आपके मीन होता है ना, इंडिविजुअल सीरीज और डिस्क्रीट सीरीज। डिस्क्रीट सीरीज में क्या हो जाता है, फ्रीक्वेंसी आ जाती है। इसी तरीके से यहाँ वेटेड में क्या हो गया, फ्रीक्वेंसी आ गई। तो हमने यहाँ आर के साथ क्या लगा दिया, डब्ल्यू, और एन की जगह भी क्या आ गया, डब्ल्यू। ये आपका फॉर्मूला बन गया। क्या करना है आपको, इनके वेट से मल्टीप्लाई करना है। अगर आप इसको मीन के नजरिए से देखो ना, देखो मीन के नजरिए से देखो तो क्या है, summation of F X upon summation of F, यही तो कह रहा है ये, समझ गए। यहाँ एफ क्या है आपका डब्ल्यू और एक्स क्या है आपका आर, सेम वही चीज कह रहा है। ठीक है जी, क्लियर हो गया। देखो मिटा देते हैं इसको, कंफ्यूज नहीं करेंगे। तो पी जीरो वन का फॉर्मूला क्या हो गया आपका, अगर आपका वेटेड एग्रीगेट है तो summation of R W upon summation of W. R का मतलब अभी भी वही है, P one upon P zero into hundred. तो क्या करो, पहले आर निकालो, फिर उसको डब्ल्यू से मल्टीप्लाई करो, जो आंसर आएगा उसको ऐड करो। ठीक है, करके देखेंगे तब समझ में आएगा। क्वेश्चन ये रहा, देखो अब आपको पी वन पी जीरो के साथ एक वेट भी मिल गया, मतलब इनकी रिलेटिव इंपॉर्टेंस भी मिल गई है, वजन भी मिल गया है इनका। ठीक है, तो जब इनके वजन मिल जाते हैं कि भैया फॉर एग्जांपल मानो कमोडिटी ए है, हम 40 किलो नाप रहे हैं कि 40 किलो 2011 में कितने का था और आज की तारीख में 40 किलो कितने का है, हम ऐसे नापना चाह रहे हैं। ठीक है, कमोडिटी बी को हम 30 किलो नापना चाह रहे हैं, कमोडिटी सी को हम 15 किलो नापना चाह रहे हैं। सर ऐसा क्यों करते हैं, सिंगल सिंगल 1 किलो नाप लो? ऐसा इसलिए करते हैं, जैसे मान लो मैं बोल रहा हूं कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, या मैं कह रहा हूं कि भाई आगरा में रहने की कॉस्ट ऑफ लिविंग कितनी है, तो कॉस्ट ऑफ लिविंग में पता लगता है कि भैया मान लो ये दाल है, 40 किलो दाल लगती है, 40 किलो अनाज लगता है, 30 किलो चावल लगते हैं, 15 किलो मान लो दाल लग रही है, 10 किलो कुछ और लग रहा है, 5 किलो कुछ और लग रहा है। तो इन सब चीजों को मिलाते हैं तो भाई एक महीने का राशन आता है। तो हम उस एक महीने के राशन को कंपेयर कर रहे हैं कि एक महीने के राशन में पिछले साल के मुकाबले इस साल कितनी महंगाई आ गई है। ठीक है, क्लियर हो गया, समझ गए। इसमें क्या बस वेट ऐड हो गया है। तो हम पहले अपना फॉर्मूला लिखते हैं। फॉर्मूला क्या है, R W summation of W, and here we go R P one upon P zero into hundred. तो पहले तो आर निकालते हैं अपन, ये लो आर यानी P one upon P zero into hundred. ठीक है, अब मैं देखो थोड़ी समझदारी कर रहा हूं, ठीक है ना, आप कैलकुलेट कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है, पर मेरे पास समझदारी है तो मैं उसका इस्तेमाल कर लेता हूं। प्राइस दुगना हो गया तो ये 200 आएगा, कैलकुलेट कर लो भले, ये 400 आएगा, ये थोड़ा अजीब आएगा, तो ये इंटू हंड्रेड, ठीक है, तो 1500 इंटू डिवाइड बाय दो ये आ गया आपका साढ़े सात सौ, साढ़े सात गुना बढ़ गया ना प्राइस। ठीक है, ये 5 गुना प्राइस बढ़ा है तो इसका प्राइस रिलेटिव निकालोगे तो 500 आएगा, ये 6 गुना बढ़ा है तो इसका 600 आएगा। वापस कैसे निकालना है वही P one upon P zero into hundred. समझ में आ गया? देखो एक बारी, कोई दिक्कत? आगे बढ़े, आर आपके पास आ गया। अब अगला काम है आपका आर डॉट डब्ल्यू, ये रहा आर, ये रहा डब्ल्यू, दो सौ इंटू चालीस, चार दूनी आठ, एक दो तीन जीरो, चार सौ इंटू तीस, चार तिया बारह, एक दो तीन जीरो, साढ़े सात सौ इंटू पंद्रह, ये कैलकुलेट कर लेते भैया अपन, ओवर कॉन्फिडेंस में नहीं रहेंगे। पिचहत्तर इंटू पंद्रह, पंद्रह पंजे, पंद्रह पंजे पिचहत्तर, ठीक है, अरे वाह, पंद्रह पंजे पिचहत्तर आ गया, ठीक है, सात सेवन, पंद्रह सत्ते कितना हो गया, पंद्रह सत्ते सात पंजे पैंतीस, हासिल का तीन सात एक सौ पांच, एक सौ पांच और सात कितना हो गया, एक सौ बारह, एक सौ बारह, तो ये आ गया ग्यारह हजार दो सौ पचास रुपए, ठीक है। पांच सौ इंटू दस पांच हजार और छह सौ इंटू पांच तीन हजार। एक बार देखिए कैलकुलेशन में कोई मिस्टेक नहीं हुई, मैं भी चेक कर लेता हूँ, वैसे तो नहीं होगी पर जस्ट इन केस अगर हो जाती है तो आठ हजार, बारह हजार, ठीक है, पांच हजार, तीन हजार, ठीक है, ओके, आगे बढ़े। चलो एक चीज है यहाँ पर जो हमारी टीम से गलती हो गई, मैं उसको सुधार देता हूँ। ये सोलह लिखा हुआ है, इन्होंने गलती से यहाँ पंद्रह लिख दिया है, ठीक है ना। आप पंद्रह से भी कैलकुलेट कर लोगे तो कोई ऐसा भारी फर्क पड़ेगा नहीं, पर सोलह लिखा हुआ है हमारे न्यूमेरिकल में जो नोट्स में गिवन है, तो वही न्यूमेरिकल में यहाँ सॉल्व करा लेता हूँ, ठीक है ना। आठ पंद्रह अट्ठे बारह हजार, ठीक है ना। चलो ठीक है, क्लियर। अपने पास आर डब्ल्यू आ गया, ऐड कर लें, मिट जा भैया, ये लो, इधर लेते हैं, किधर, ये लो, ठीक है, हाँ, और डिवाइड में डब्ल्यू, तो ये लो डब्ल्यू अपना हो गया सत्तर अस्सी नब्बे सौ, वाह, बस इतनी आसान कैलकुलेशन दे दे भगवान मेरे को। देखो बारह दूनी चौबीस, चौबीस और आठ और आठ सोलह, अच्छा इसलिए इन्होंने वो लिख दिया था, ठीक है, सोलह और आठ हो गया चालीस हजार, वही आ गया पांच टाइम, चालीस हजार चार सौ, यानी कि आपके जो प्राइसेस हैं वो करीब चार गुना बढ़ गए हैं। समझ में आ गया, forty thousand divide by hundred, दो जीरो से दो जीरो चले गए, क्लियर हो गया। आप इसको अगर पंद्रह करके भी करोगे तो भी हो जाएगा, ऐसा कोई बुरा नहीं मानेगा, ठीक है ना। समझ में आ गया, चलो आगे बढ़े, कर लेंगे। चलो लास्ट सबसे ज्यादा वाले मेथड वाला, हाँ भैया ये वो है जिसकी इंतजार में आपकी अखियां तरस गई थी, यानी कि ये है आपका वेटेड एग्रीगेटिव मेथड। सिंपल है, यहां पर हम क्या कर रहे हैं, क्वांटिटी का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब यहां पर जो वेट था वो एक स्पेसिफिक क्वांटिटी थी, यहां पर जो वेट था वो क्या था, एक स्पेसिफिक क्वांटिटी थी कि भैया इतना ही क्वांटिटी लेना है दोनों साल, ठीक है। अब क्या होता है, क्वांटिटी अलग-अलग साल की अलग-अलग हो सकती है। भाई पहले दस किलो चावल लगते थे, अब बारह किलो लगने लग गए, पंद्रह किलो लगने लग गए। तो यहां पर हम बात कर रहे हैं जब weight according to quantity purchase होता है कि पहले आदमी कितना खरीदता था, आज आदमी ज्यादा खरीद सकता है, कम खरीद सकता है। तो यहां पर हम क्वांटिटीज का इस्तेमाल करते हैं, यानी कि अब आपको वेट नहीं गिवन होगा, क्वेश्चन में क्वांटिटी गिवन होगी। हो सकता है आपको क्वांटिटी में क्यू वन गिवन हो, यानी क्वांटिटी परचेज ऑफ current year, Q zero given हो यानी quantity purchase of base year. ठीक है, जैसे देखो ये वाला क्वेश्चन ये रहा, इसमें पी जीरो के साथ क्यू जीरो है, पी वन के साथ क्यू वन है। तो पुराने टाइम बेस ईयर की प्राइस भी है, बेस ईयर की क्वांटिटी भी है, करंट ईयर की प्राइस भी है, करंट ईयर की क्वांटिटी भी है। ठीक है जी, तो अब सवाल उठता है कि हम किसका इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर तीन अलग-अलग लोग आए और तीनों लोगों ने अपनी अपनी गणना जो है करी है। सबसे पहला जो व्यक्ति आता है उस व्यक्ति ने गणना करी है on the basis of current year कि भैया बेस ईयर को छोड़ दो, मैं साइड हो गया था, बेस ईयर को छोड़ दो, करंट ईयर जितनी क्वांटिटी आपने खरीदी यानी Q1 का ही इस्तेमाल करना है हमें, बेस ईयर का इस्तेमाल नहीं करना है क्वांटिटी के लिए, और सिर्फ Q1 का इस्तेमाल करो और निकाल लो आपका index number. ये इस्तेमाल किया गया था भैया, ये बहुत पास है करंट ईयर से, इसलिए इनका नाम पास्चेज मेथड रखा गया। नहीं भैया, एक तो नाम इतना खतरनाक है इनका, हाँ जी, पास्चेज मेथड कहा गया। इन्होंने क्या कहा, इन्होंने कहा कि सिर्फ आप करंट ईयर की क्वांटिटी लो और करंट ईयर की क्वांटिटी का ही इस्तेमाल कीजिए in order to calculate index number. तो इन्होंने क्या बोला भैया, देखो summation of P one Q one upon P zero Q zero O P zero Q one into hundred. देखो ध्यान से क्या है, तो इनके मेथड के हिसाब से अगर हम इस्तेमाल कर रहे हैं, कैलकुलेट कर रहे हैं, तो हमें करंट ईयर की क्वांटिटी ही लेनी है दोनों तरफ। P one Q one price of current year, quantity of current year, price of current year base year into quantity of current year. Quantity हमेशा Q1 ही ली जाएगी। जो दूसरा मेथड था इसने कहा कि भैया देखो ये गलत बात है, करंट ईयर की मतलब हम पुराने साल की लेते हैं, तो सेम वही है। देखो इतना मेथड तो सबका सेम है, इतना मेथड सेम है। इसने करंट ईयर लिया था, दूसरे भाई ने बेस ईयर ले लिया, दोनों जगह। ठीक है। तीसरा भाई था वो दोनों से बहुत ज्यादा प्रभावित था, उसने कहा दोनों ले लो। तो उसने कहा देखो भाई पहले तेरा मेथड ला, P one Q one P zero Q one multiply by तेरा मेथड लिया P one Q zero P zero Q zero. ठीक है, दो बार हो गया index number, तो स्क्वायर रूट लगा दो और हंड्रेड को बाहर कर दो। ठीक है, अब किस किस ने नाम दिया था, ये थे हमारे फिशर भैया और ये थे पास्चे के बाद लेस्पेयर्स मेथड। ठीक है, तो भैया ये तीनों मेथड है, एक बार तीनों का स्क्रीनशॉट ले लो, लेना हो तो आपको, ठीक है ना, तीनों का स्क्रीनशॉट ले लो। इसकी स्पेलिंग मैंने गलत लिख दी है, लेस्पेयर है ना, पी ई वाई है ना, ऐसे अजीब अजीब राम श्याम नाम रख लेते ना, तुम्हारा क्या जा रहा था, लेस्पेयर्स मेथड। ठीक है जी, क्लियर हो गया। तो ये पास्चे, ये लेस्पेयर्स और ये फिशर मेथड, इन तीनों में से सबसे बेहतरीन मेथड इसको माना जाता है। ऑब्वियसली बात है, इसी को माना जाए। कम मेहनत करके सबसे ज्यादा क्रेडिट फिशर भाई ने लिया। इन्होंने कहा कि देखो भैया दोनों के मेथड को जोड़ दो, डिवाइड कर दो, अंडर रूट लगा दो, काम खत्म, खत्म हो गया सिंपली। ये मेथड क्यों सबसे आसान कहा गया, सबसे आइडियल कहा गया? क्योंकि एक तो इसमें करंट ईयर की क्वांटिटी को भी कंसिडर किया गया है, बेस ईयर की क्वांटिटी को भी कंसिडर किया गया, दोनों साल की क्वांटिटी को एक साथ कंसिडर किया गया। ये टाइम रिवर्सल और फैक्टर रिवर्सल टेस्ट को दोनों को पास करता है। ठीक है, अब ये क्या-क्या है वो आपके काम का नहीं है ज्यादा। टाइम रिवर्सल बता देता हूं, अगर एक लाइन में पूछ ले, टाइम रिवर्सल मतलब करंट ईयर की क्वांटिटी भी ले रहे हैं और बेस ईयर की क्वांटिटी भी ले रहे हैं, तो दोनों को हम एक साथ देख रहे हैं। ठीक है, तो भले Q1 लो भले Q0 लो, दोनों एक साथ काम में आ रही हैं, तो इसलिए इस मेथड को आइडियल मेथड कहा जाता है। ठीक है, अभी अपन सारे कैलकुलेट कर लेते हैं। ठीक है, एक क्वेश्चन करते हैं इसमें सर तीनों प्रकार के कैलकुलेट कर लेते हैं। ठीक है, देखो ये आ गया आपका एक सिंपल मेथड जिसमें P0 है, Q0 है, P1 है, Q1 है। हम तीनों भाइयों के मेथड का इस्तेमाल करेंगे और आंसर निकालेंगे। पहला करंट ईयर के बेस पे हमारे पास छे भैया, फिर बेस ईयर के बेस पे हमारे एल भैया, फिर आता है आपका दोनों फिशर भैया एफ। ठीक है, फॉर्मूला लिख देते हैं अपन पहले, summation of P1 Q1 P0 Q1 into hundred. Next है P1 Q0 P0 Q0 into hundred, under root में P1 Q1 P0 Q1 into P1 Q0 upon P0 Q0 into hundred. ठीक है, तीनों का मेथड हम एक एक करके इस्तेमाल कर लेंगे और तीनों से आंसर निकल जाएगा। ठीक है, तो चलो कैलकुलेट करते हैं, तीनों चारों चीजें एक साथ ही कैलकुलेट हो जाएँगी। चार चीजें तो कैलकुलेट करनी है, पहली, दूसरी, तीसरी और चौथी। पहले निकालते हैं पी जीरो क्यू जीरो, ये पास पास वालों को कर लेते हैं। सिक्सटी, पंद्रह चौक वापिस सिक्सटी, वाह, आठ पंजे चालीस, नौ तिया सत्ताईस। ठीक है, सही है ना, गलत तो नहीं कर रहा मैं। फिर करते हैं पी वन क्यू वन, बारह अट्ठे छियानवे, सौ, छह तिया अट्ठारह का आठ हासिल का एक अड़तालीस, और वाह छह, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात, सस्ता हो गया क्या, नौ रुपए से एक रुपए आ गया। सही लिखा है कि मैंने डेटा? हाँ भैया सही लिखा है, ठीक है, ओके। हाँ, पी जीरो क्यू जीरो और पी वन क्यू वन हो गया, तो अब चेंज कर लेते हैं इसको, पी जीरो क्यू वन निकाल लेते हैं, यानी कि ये रहा और ये रहा भाई, दस इंटू आठ अस्सी, पांच इंटू पंद्रह पिचहत्तर, तीन इंटू आठ, आठ तिया चौबीस, और छह इंटू नौ कितना हो गया, नौ पंजे पैंतालीस, नौ चिक्का चौपन, ठीक है जी, last P one Q zero, P one Q zero मतलब हट जा भैया, पी वन क्यू जीरो भाई भाई, हाँ बारह चिक्का बहत्तर, अस्सी, सोलह पंजे वापस अस्सी, और ये हो गया तीन तीन, वाह। ठीक है जी, तो हमारी सारी चीजें आ गई हैं यहाँ पर, कोई दिक्कत कोई परेशानी। एक और बार कैलकुलेशन देख लेता हूं मैं, देखो है ना मेरे पास है अपने नोट्स, तो उसी में से एक बार कैलकुलेशन अपन चेक कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि क्या फिर वापस वापस उल्टा छाड़ना भारी पड़ जाएगा। P one Q zero, P one Q zero बहत्तर अस्सी अस्सी तीन, पी जीरो क्यू जीरो साठ सात चालीस सत्ताईस, ठीक है, हाँ भाई P one Q one ninety six hundred forty eight six, और last P zero Q one अस्सी पचहत्तर चौबीस चौपन, ठीक है भैया, ठीक है। तो इनको अगर अपन ऐड कर रहे हैं तो कितना आ रहा है देखो, हाँ भाई ऐड तो मैं साइड में रख के करूं, आई से कैलकुलेशन तो अपन सीधी करेंगे। हाँ भाई आठ अस्सी एक सौ साठ, एक सौ साठ और अस्सी कितना हो गया दो सौ चालीस, दो सौ चालीस में से पांच गए तो ये हो गया दो सौ पैंतीस। क्या आ गया भैया दो सौ पैंतीस तुम्हारा summation of P one Q zero. Next P zero Q one, सत्तर सत्तर एक सौ चालीस, एक सौ चालीस और अस्सी, एक सौ चालीस और अस्सी हो गया दो सौ बीस, दो सौ बीस और नौ, दो सौ उनतीस, दो सौ उनतीस और तीन, दो सौ तैंतीस। हाँ भैया summation of P zero Q one. Next सौ, दो सौ, दो सौ दो, दो सौ दो, ढाई सौ, वाह क्या बात है, ठीक है, क्या आ गया ये ढाई सौ आपका summation of P one Q one. And last one P zero Q zero साठ साठ एक सौ बीस, एक सौ बीस, एक सौ साठ और एक सौ सत्यासी, ये क्या आ गया summation of P zero Q zero. समझ में आ गया भैया, इजी है, you just have to put the value and get the answer. जिनको अंडर रूट निकालने में प्रॉब्लम है बेटा, अंडर रूट का मैंने एक स्पेसिफिक वीडियो बनाया है how to calculate square root, ऊपर आई बटन में आपको मिल जाएगा, उसको देख लेना। बाकी नॉर्मल इसको बस डिवाइड करना है, आपका आंसर आ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर ये मुझे कैलकुलेट करना है P one Q one, P one Q one आ रहा है ढाई सौ divided by P zero Q one, P zero Q one two three three into hundred, आपका आंसर आ जाएगा। ये आएगा दो सौ तैंतीस है ना, तो एक सौ सात एक सौ नौ के आसपास आना चाहिए। कितना रहा है? और एक क्या बात है यार, वेरी गुड, एक सौ सात पॉइंट दो नाइन ही आ रहा है। ठीक, कैलकुलेशन अच्छी है मेरी, समझ गए क्या, क्लियर हो गया क्या? मैं आंसर तीनों के बता देता हूं भैया। हमारे जो पाश्चे हैं, पाश्चे इनका आंसर आ रहा है एक सौ सात पॉइंट टू नाइन, कैलकुलेट कर लेना आप चाहो तो टू नाइन, ठीक है। अगले हैं आपके लेस्पेयर, इनका आ रहा है एक सौ पच्चीस पॉइंट सिक्स सेवन और इन दोनों का अगर अपन एवरेज करते हैं तो आ रहा है एक सौ सोलह पॉइंट एक। आप देखो तीनों से आंसर जो है ना थोड़े थोड़े से अलग आ रहे हैं। वो अलग क्यों आ रहे हैं? क्योंकि भैया तीनों का मेथड, एक मेथड कह रहा है करंट ईयर के हिसाब से देखो, एक कह रहा है बेस ईयर का देखो, एक कह रहा है तुम दोनों का ही देख लो। ठीक है जी, समझ में आ गया? चलो आगे बढ़े। Okay, let's get started with next few basic things. कुछ एक दो तो छोटी छोटी चीजें हैं जो कि इसमें आपको करनी है। देखो कौन कौन सी है। सबसे पहले बात करते हैं अपन consumer price index. Consumer price index जिसको हम कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स भी बोलते हैं। कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स का मतलब क्या है? कंज्यूमर के हिसाब से महँगाई कितनी बढ़ गई है, यानी कि जीना कितना महँगा हो रहा है, इसको हम बोलते हैं consumer price index. For example, it measures the average change in the prices paid by the specific class of consumer कि मिडिल क्लास पहले कितने में जी सकता था, आज मिडिल क्लास कितने में जी सकता है, कितनी महँगाई मिडिल क्लास के लेवल पे बढ़ गई है। ठीक है, नेक्स्ट आता है for goods and services consumed by them in the current year in comparison to base year. For example, पांच किलो दाल 2011 में कितनी थी इन कंपैरिजन टू आज कितनी है। ठीक है, हम इन दोनों को कंपेयर करते हैं, उससे पता लगाते हैं कि कंज्यूमर के लिए महँगाई कितनी हो गई है। जैसे मान लो कि पहले के मुकाबले प्राइस 20% बढ़ गया, तो कंज्यूमर की इनकम भी 20% बढ़नी चाहिए ना, वरना वो बेचारा कैसे खाएगा पिएगा। ठीक है, तो ये जो कैलकुलेट होता है ये तीन प्रकार के लोगों के लिए कैलकुलेट होता है। कौन से? पहला इंडस्ट्रियल वर्कर के लिए, इसके हिसाब से उनका कितना उनको वेजेस वगैरह देना है ये पता किया जाता है। दूसरा अर्बन शहरों में रहने वाले नॉन मैनुअल एम्प्लॉइज, ठीक है, एम्प्लॉइज जो अर्बन शहर मतलब शहरों में रह के काम कर रहे हैं उनके लिए कैलकुलेट किया जाता है। एंड लास्टली एग्रीकल्चर में काम करने वाली लेबरर्स के लिए, एग्रीकल्चरल लेबरर्स के लिए ये काउंट किया जाता है। बेसिकली मेन मोटिव क्या है? मेन मोटिव ये है कि ये देखिए कि महँगाई कितनी बढ़ गई है, इनके हिसाब से उस समय के हिसाब से इनकी तनख्वाह जो है बढ़नी चाहिए। ठीक है, जैसे 2011 में 10,000 लेते थे, आज ये 12,000 ले रहे हैं, तो यानी कि 20% की सैलरी बढ़ गई है। पर हम देख रहे हैं कि 2011 से 2022 तक में महँगाई 50% बढ़ गई, तो ये 20% इंक्रीमेंट इनकी सैलरी अच्छी नहीं है, नुकसानदेह है। ये पहले के मुकाबले और ज्यादा गरीब हो गए 20% सैलरी ज्यादा लेके, क्योंकि महँगाई इनके सैलरी के मुकाबले काफी ज्यादा बढ़ गई है। समझ में आ गया बेटा, क्लियर हो गया। अब बात आती है कि कैसे कैलकुलेट किया जाता है। तो इसको कैलकुलेट करने के लिए ज्यादा हत्या नहीं लगानी है। एक है फैमिली बजट मेथड, जहाँ पर हम पूरी फैमिली चलाने का बजट देखते हैं कि भैया एक चार लोगों की अगर फैमिली चल रही है तो उसको कितना पैसा चाहिए होता है। तो जब इस प्रकार का मेथड देखते हो तो आपने को याद होगा कि यहाँ पर हम इसको इस्तेमाल करते हैं। कहाँ गया भैया वेट? मैंने यहाँ पर बताया था कि 40 किलो दाल, 30 किलो चावल और ये सब जब हम एक फैमिली चलाने का खर्चा देख रहे होते हैं तो यहाँ पर सेम मेथड जो हमने यहाँ इस्तेमाल किया था वो ही एग्जैक्ट सेम मेथड इस्तेमाल किया जाता है in order to calculate index number. कौन सा वाला? सीपीआई, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। ठीक है, अगर हम बोले कि एग्रीगेटिव मेथड का इस्तेमाल करना है खर्चे के बेस पर, तो आप खर्चे के बेस पर जो है ना आप लेस्पेयर का मेथड जो है इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि quantity of base year. P one Q zero upon P zero Q zero into hundred, CPI consumer price index. ठीक है, तो अगर आपको बोले कि भैया कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स कैलकुलेट करो फैमिली बजट मेथड से, तो वो आपको वेटेड कैलकुलेट करने को कह रहा है। अगर वो बोले कि एग्रीगेटिव मेथड से करो, तो वो आपको क्या कह रहा है, वो आपको कैलकुलेट करने को कह रहा है on the basis of base year. समझ में आ गया, क्लियर हो गया, इजी है, सिंपल है। आगे बढ़े, consumer price index done. Next आता है आपका होलसेल प्राइस इंडेक्स, जिसको हम बोलते हैं डब्ल्यूपीआई। ये तो हो गया कंज्यूमर के नजरिए से। अब बात करते हैं होलसेलर के नजरिए से। It measures the relative change in the price of commodity at wholesale level. कि भाई रिटेल में चलो प्रॉफिट मार्जिन बढ़ने की वजह से महँगाई बढ़ सकती है, होलसेल में तो ये वाली कहानी आती नहीं, वो तो डायरेक्ट मैन्युफैक्चरर से खरीदता है। ठीक है, तो होलसेल प्राइस इंडेक्स क्या कैलकुलेट करता है? होलसेल प्राइस इंडेक्स कैलकुलेट करता है कि होलसेल लेवल पे कितनी महँगाई आई है। यहाँ पर जो बेस ईयर हम लेते हैं वो है सन 2011-12 वाला। इसका यूज कहाँ आता है? डिमांड सप्लाई पता करने के लिए, रियल वैल्यू में कितना बदलाव है, जेन्युइनली कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ा है या सिर्फ प्रॉफिट मार्जिन इंक्रीज हुआ है। ठीक है, ये रेट ऑफ इन्फ्लेशन कैलकुलेट करने में बहुत ज्यादा मदद करता है। कैसे कैलकुलेट करते हैं ध्यान रखना, हो सकता है आपके आ जाए। रेट ऑफ इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन मतलब महँगाई, हर वीक कैलकुलेट किया जाता है, हर वीक। इसका फॉर्मूला होता है A two minus A one upon A one into hundred. बहुत आसान फॉर्मूला है। ए टू और ए वन क्या है? ए वन है पहले वीक में हमने कैलकुलेट करा दाम, ए टू है दूसरे वीक में कैलकुलेट करा। मतलब पिछले हफ्ते आलू दस रुपए पे मिल रहे थे होलसेल में, इस हफ्ते आलू बारह रुपए पे मिल रहे हैं। ठीक है, तो हम यहाँ से इन्फ्लेशन निकाल सकते हैं, बारह माइनस दस अपॉन दस इंटू हंड्रेड। ठीक है, ट्वेंटी परसेंट कि भैया बीस परसेंट जो है ना महँगाई आपकी बढ़ गई है होलसेल लेवल पे। क्लियर हो गया? तो ये होलसेल प्राइस इंडेक्स बहुत जरूरी है, इन्फ्लेशन इसी से निकाला जाता है। ठीक है जी, चलिए अंतिम topic, index number of industrial production. अपन ने जितना भी अब इंडेक्स नंबर पढ़ा ना वो सब प्राइस को लेकर आगे पीछे घूम रहा था।
अब जहाँ जो index number पढ़ रहे हैं वो हम पढ़ रहे हैं on the basis of production या क्वांटिटी, कितना सामान बना है इसके बेसिस पे। तो जितने भी अभी आपने फॉर्मूले देखे थे वो सब प्राइस के बेस पे थे, ये फॉर्मूला क्वांटिटी के बेस पे हो जाएगा, बाकी कोई बदलाव नहीं है। It measures the relative increase और decrease in the level of industrial output. Price का कोई लेना देना नहीं है, इंडस्ट्री में प्रोडक्शन कितना बढ़ रहा है कितना कम हो रहा है इसके हिसाब से हम कैलकुलेट करते हैं in comparison to base year production. 10 साल पहले 100 यूनिट बन रही थी, आज सब 120 यूनिट बन रही है, तो 20% हमारे प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ गई है। ठीक है, यहाँ पर जो इंडस्ट्रीज है उसको हमारे यहाँ पर तीन कैटेगरीज में बांटा गया है, माइनिंग इंडस्ट्री, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री और इलेक्ट्रिसिटी इंडस्ट्री के बेस पर। ठीक है, अब यहाँ पर भी बेस ईयर 2011-12 लिया जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे आपके सामने क्वेश्चन है, इसमें भी देखो क्या है, तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, manufacturing, electrical and mining industry. ठीक है, यहाँ पर बेस ईयर में प्रोडक्शन आपको बताया है इतना हो रहा था, करंट ईयर में इतना हो रहा था, या हमने ले रखा है वेट। वेट मतलब वही तुम्हारा कितना इनकी इंपॉर्टेंस है। तो जब वेट दे रखा है तो फॉर्मूला हम वही लगा देंगे। ठीक है, बस फॉर्मूले में बदलाव क्या हो जाएगा, जब जो आर है, जो पहले P one upon P zero into hundred था, वो आर अब कन्वर्ट हो जाएगा Q one upon Q zero into hundred. P one P zero से कितना हो गया, Q one upon Q zero into hundred. बस बाकी सब कुछ सेम है। आप चाहो तो आप कैलकुलेट कर लो, वैसे मेरे हिसाब से सेम ही है, तो ज्यादा दिमाग आपको लगाना नहीं है। Q one upon Q zero into hundred, बस कैलकुलेट करो and you will get the answer. समझ में आ गया, क्लियर हो गया। तो index number में नाम इनके अलग-अलग हैं, जबकि फॉर्मूलाज मेजरली सबका एक ही है। चाहो तो इसको कर लो और मैं आंसर बता देता हूं आपको कि भैया आंसर कितना आ रहा है। इसमें है हमारे पास आंसर? अच्छा इसमें नहीं है हमारे पास आंसर। मैं एक मिनट आंसर आपको बता देता हूँ। कहाँ गया भैया, इधर लिखा हुआ था ना, हाँ, 232.27, 232.27 ये आपका अप्रोक्सीमेटली आंसर आ रहा है। तो एक बार चेक कर लेना कि आप लोगों का आ रहा है या फिर नहीं आ रहा। सेम मेथड है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ठीक है ना, इंटू हंड्रेड या हंड्रेड की क्या जरूरत है, ये हो गया। ठीक है, क्लियर हो गया। तो बालको ये आपका index number पूरी तरीके से समाप्त हो गया। इसमें कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे बता देना। नोट्स इसके कमेंट सेक्शन में या डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे। ठीक है जी, तो भैया हो गया आपका statistics पूरा। इसके अलावा micro economics, accountancy, business studies और स्टैट्स के बाकी सभी चैप्टर्स के वन शॉट भी लगा रखे हैं। डिस्क्रिप्शन में और कमेंट में आपके लिए एक सरप्राइज है। इन सब के, यानी हर एक सब्जेक्ट के, हर एक चैप्टर के नोट्स और वन शॉट मैंने कमेंट में डाल रखे हैं। क्लिक कीजिए, एक लिंक पे सब मिल जाएगा। Go and check it out. मिलता है अगले वीडियो के साथ। Till then keep on watching.